माया के पार कौन जाता है? इस संसार के भव सागर को कौन तर सकता है? इसके बारे में नारद भक्ति दर्शन के सूत्र की व्याख्या करते हुए पूज्य स्वामी अखंडानंद सरस्वती जी महाराज लिखते हैं कि जीव और ईश्वर परस्पर सखा है, इनकी परस्पर क्रीड़ा चल रही है। ईश्वर ने कहा, मैं छिपता हूं, मुझे ढूंढो और मेरे समीप आओ। ईश्वर ने माया फैलाई, जादू का खेल बनाया और उसमें वह छिप गया है। जीव को इस माया से पार होकर ईश्वर के समीप जाना था, किंतु वह इस माया में फंस गया है। इस माया से जीवन किस प्रकार पार हो सकता है? नारद जी अपने छियालीसवें सूत्र में यह बतलाते हैं। कहते हैं, कस्तरति कस्तरति मायाम यह संगास्त्यजति यो महानुभावम सेवते निर्ममो भवति। माया के पार कौन जाता है? कौन माया को पार कर सकता है? जो संपूर्ण आसक्तियों का त्याग कर देता है, महापुरुषों की सेवा करता है और ममता रहित हो जाता है। परमात्मा ही अपनी माया से अनेक रूप बन जाते हैं। ये जो संसार के दृश्य रूप हैं, ये माया के जाल हैं। इनमें जो नहीं फंसेगा, इनमें आसक्त नहीं होगा, वह परमात्मा के समीप पहुंचेगा। जो इनमें फंस जाएगा वह ईश्वर के पास नहीं पहुंच सकता। यह संगास त्यजति, जो आसक्तियों को त्याग देता है वही पहुंच सकता है। अतः संसार के विषयों और व्यक्तियों की आसक्ति छोड़ दो। रहना नहीं देश बिराना है प्यारे। सराय को, धर्मशाला को ही घर मान लेना, प्याऊ पर अकस्मात मिले व्यक्ति को मित्र मान लेना बुद्धिमानी नहीं है। यह संसार तो धर्मशाला है, इसके सब पदार्थ धर्मशाला की वस्तुएं हैं। इनका उपयोग भले कर लो, पर इनको अपना मानकर इनमें आसक्त मत हो जाओ। संसार के प्राणी प्याऊ पर मिले जैसे हैं। जन्म मरण के चक्र में अकस्मात यह मिलन हुआ है। अतः इनमें आसक्ति ममता मत करो। यो महानुभावम सेवते, जिन्होंने महान परमात्मा का अनुभव किया है वे महानुभाव हैं, क्योंकि उनका अनुभव बड़ा है। परमात्म तत्व का उन्हें अनुभव है। परमात्मा का अनुभव कराने में वे ही समर्थ हैं, अतः उनकी सेवा करो।
निर्ममो भवति। संसार में मोह ममता मत करो, किसी वस्तु या व्यक्ति को अपना मत मानो। जो ऐसा करता है वह माया से पार हो जाता है और परमात्मा के समीप पहुंच जाता है। माया को पार करने के तीन उपाय पहले सूत्र में कहे गए कि संसार की आसक्ति छोड़ना, महापुरुष की सेवा करना तथा ममता को त्याग देना। अब इन तीनों के फलस्वरूप जीवन में जो चार साधन पुष्ट होते हैं उनका वर्णन नारद जी करते हैं। सैतालीसवें सूत्र में लिखते हैं, यो विविक्त स्थानम सेवते, यो लोकबंधम उन्मूलयति, निस्त्रैगुण्यो भवति, योगक्षेमम त्यजति। अर्थात जो एकांत सेवन करता है, लौकिक बंधनों को जो निर्मूल कर डालता है, जो तीनों गुणों से पार हो जाता है और जो योग तथा क्षेम को भी छोड़ देता है, वह माया से पार हो जाता है। यो विविक्त स्थानम सेवते, पहले सूत्र में कहा है कि यह संगास्त्यजति। सबका संग कैसे छोड़ा जाए? समाज में रहोगे तो कोई ना कोई मिलेगा ही। स्वयं किसी के यहां मिलने भले ही न जाएं, किंतु कोई स्वयं आएगा तो भगाया तो जा नहीं सकता, और वह क्या चर्चा करेगा, इसका भी ठिकाना नहीं है। ऐसी अवस्था में दुस्संग का सर्वथा त्याग कैसे हो? इसका उत्तर है कि एकांत में रहो, एकांत का सेवन करो तो दुस्संग का सर्वथा त्याग हो जाएगा। यो लोकबंधम उन्मूलयति, सर्वथा एकांत में रहना कैसे बने? परिवार में, मित्रों में भी कोई उत्सव होता है, कभी बेटे या बेटी का विवाह होता है, कभी किसी के यहां संतान उत्पन्न होती है या कोई मरता है, दूसरे भी अनेक कारण होते हैं कि एक दूसरे के यहां जाना सामाजिक मर्यादा की दृष्टि से आवश्यक हो जाता है। ऐसी अवस्था में क्या किया जाए? इन लौकिक बंधनों को त्याग दो, उनका उन्मूलन कर दो, मन से ही संस्कार निकाल दो। साधक के लिए, भक्त के लिए तो दूसरे संसार के जितने संबंध, जितने बंधन हैं, उनका उन्मूलन सर्वथा त्याग करना चाहिए। ऐसा कैसे हो? केवल कह देने से तो मन में जो स्नेह संबंध है वे मिट नहीं जाया करते। इसके लिए पहले सूत्र में महानुभावम सेवते कहा जा चुका है। जो महापुरुष की सेवा करेगा वह लोकबंध का उन्मूलन करके निस्त्रैगुण्य हो जाएगा। निर्ममो भवति, उसकी ममता नष्ट हो जाएगी और तब त्रिगुण मूलक संबंध एवं क्रियाएं उसे बांध नहीं सकेंगी। भगवान ने गीता में कहा, अर्जुन, वेद त्रिगुण विषयक प्रतिपादन करते हैं, तुम इनसे ऊपर उठो, निस्त्रैगुण्य हो जाओ। अंत में कहा, योगक्षेमम त्यजति। हमारे समीप जो कुछ नहीं है वह हमें प्राप्त हो जाए, यह योग है, और जो हमारे पास है वह रक्षित रहे, यह क्षेम है। संसार में यदि हम किसी से भी संबंध नहीं रखेंगे, किसी के सुख दुख में सम्मिलित नहीं होंगे, तो हमारे सुख दुख में कौन सम्मिलित होगा? संसार में सबका काम एक दूसरे की सहायता सहयोग से ही चलता है। हम किसी से संबंध न रखें और सर्वथा एकांत में बैठ जाएं तो हमारे योगक्षेम का निर्वाह कैसे होगा? इसका उत्तर यह है कि भक्त वह है जो योगक्षेम की चिंता भी छोड़ देता है। उसके लिए भगवान ने प्रतिज्ञा कर रखी है। वे गीता में कहते हैं, जो लोग मेरा अनन्य चिंतन करते हुए चारों ओर मेरी ही उपासना करते हैं, अपने में सदा युक्त उनके योगक्षेम का मैं वहन करता हूं। अतएव भक्त अपने योगक्षेम की चिंता नहीं किया करते। तो तब क्या भक्त कर्म करता ही नहीं? भगवान ने तो कहा है कि कोई भी एक भी क्षण कर्म किए बिना नहीं रह सकता। प्रकृति के गुणों के द्वारा विवश हुए सबसे कर्म करवाए ही जाते हैं। ऐसी अवस्था में भक्त से भी कर्म तो होंगे ही। उसने लोक बंधन का उन्मूलन कर दिया है, अतः औरों के लिए कर्म करने का प्रश्न ही उसके लिए नहीं है, और अपने लिए भी कर्म करने की उसे आवश्यकता नहीं, क्योंकि योगक्षेम की चिंता वह छोड़ चुका है। कर्म होता है कुछ प्राप्त करने की, रक्षा करने की इच्छा से, यह उसको करना नहीं है, तब वह कर्म कैसे करता है? इसका उत्तर नारद जी अड़तालीसवें सूत्र में देते हैं। कहते हैं, यह कर्म फलम त्यजति कर्मण्यपि संन्यसति ततो निर्द्वंद्वो भवति। जो कर्मों के फल को त्याग देता है, कर्मों का भी समर्पण कर देता है, और कर्म फल तथा कर्म समर्पण करके निर्द्वंद्व, सुख दुख, हर्ष शोक, शीत उष्ण द्वंद्वों से परे हो जाता है, वह माया को पार करता है। जो कर्मों के फल को त्याग देता है, अर्थात निष्काम कर्म करता है, किसी कर्म का कोई फल नहीं पाना चाहता, क्योंकि यदि संन्यासति का अर्थ त्याग देना करें तो कर्म फलम त्यजति कहना असंगत हो जाएगा। इसलिए संन्यासति का अर्थ समर्पण कर देता है।
जो कर्म ही त्याग देगा उसके लिए कर्मफल त्यागने का प्रश्न ही नहीं उठता। अतः कर्मफलम त्यजति कहने के पश्चात कर्माण्यपि संन्यसति कहने का अर्थ है कि कर्मों को भगवान को अर्पित कर देता है। केवल निष्काम कर्म ही करना पर्याप्त नहीं है, उसमें भी कर्म के कर्तापन तथा फल त्याग का अभिमान रहता है। अतएव कर्मों का भी भगवान को समर्पण करना चाहिए। यत् कृतं यत् करिष्यामि तत्सर्वं न मया कृतं, त्वया कृतं तत्फलभुक् त्वमेव मधुसूदन। मैंने जो कुछ किया और जो कुछ करूंगा वह मैंने नहीं किया और न मैं करूंगा, वह सब तो तुमने करवाया है, वह तुम्हारा किया है। अतः हे मधुसूदन, तुम्हें उसका फल प्राप्त करो। जो इस प्रकार कर्मफल तथा कर्म भगवान को अर्पित कर देता है वह निर्द्वंद्व हो जाता है। मनुष्य संसार में किसी और के लिए तथा अपने लिए भी भले कुछ न चाहे, भले वह दूसरों के लिए तथा अपने लिए कुछ भी कर्म न करे, किंतु वैदिक कर्म शास्त्र की आज्ञा का पालन तो सत्पुरुष को करना ही चाहिए। संध्या वंदन आदि नित्य नैमित्तिक कर्म तो भक्त भी करता ही है। ये कर्म जो शास्त्र की आज्ञा मानकर करता है, इनको भगवान को अर्पित करने का क्या अर्थ? देखो, नित्य कर्मों का कोई फल तो होता नहीं, अतः उनके कर्मफल का त्याग भी नहीं बनता। इसके उत्तर में बतलाते हैं कि भक्त शास्त्र की आज्ञा को भगवान की आज्ञा मानकर उसका पालन तो करता है, किंतु नित्य कर्म न करने से दोष लगेगा इस भय से नहीं, वह केवल अपने प्रभु के लिए ही कर्म करता है। आगे नारद जी उनचासवें सूत्र में कहते हैं, वेदान्नपि संन्यसति केवलम अविच्छन्न अनुरागम लभते। जो वेदों का भी त्याग कर देता है, केवल अखंड भगवत प्रेम को प्राप्त करता है, वह माया के पार हो जाता है। भक्त वैदिक शास्त्रीय कर्म कुछ पाने को अथवा किसी अशुभ से, दोष से बचने को नहीं करते। वे यदि शास्त्रीय कर्म करते हैं तो अपने प्रियतम प्रभु को प्रसन्न करने के लिए, वह तो केवल अखंड भगवत प्रेम ही प्राप्त करते हैं। श्रीमद् भागवत में कहा भी है, जब भगवान का चिंतन ध्यान करते करते परम पुरुष भगवान का अनुग्रह हृदय में प्रकट होता है, तब पुरुष लोकाचार एवं वैदिकाचार में अत्यंत निष्ठा रखने वाली बुद्धि का त्याग कर देता है।
इस प्रकार satsang का यह भाग संपूर्णता को प्राप्त हुआ। शेष अगले अंक में।